इस equation का factor है x-1, तो इसका मतलब होता है x-1 is equal to 0 हम लिख सकते हैं, यानि कि x is equal to कितना हो जाएगा 1, ये 1 जो है वो इस equation का root है, इस 1 को हम इसमें put करते हैं, इस प्रकार हम x की value इस equation में put करेंगे और इसको is equal to 0 के ब्राबर लिखेंगे, अब इसको solve करते हैं k, 1 का square 1 होता है औ और 1 से इसको k को multiply करेंगे, तो k आएगा, यहाँ पर second term है minus 3 into 1, यानि कि 3 हो जाएगा, और third term k, as it is, is equal to 0, ये 1 और ये 2, यानि कि यहाँ पर 2 k minus 3 is equal to 0, यानि 2 k is equal to 3, यानि कि ये is equal to 3 हो जाएगा, 3 upon 2, यहाँ पर ये इस प्रकार हम किसी भी k की value निकाल सकते हैं,